हेलो, नमस्कार दोस्तों। दोस्तों अभी ukraine और Russia के बीच में काफ़ी सारा डिस्प्यूट है वो लगातार बढ़ता जा रहा है और आज एक बहुत ही महत्वपूर्ण घटना है वो सामने घटित हुई है। दोस्तों आज जो france के राष्ट्रपति हैं Macron और अगर हम बात करते हैं Russia के जो लीडर हैं Putin, इन दोनों के बीच में काफ़ी लंबी लगभग छह घंटे की मीटिंग हुई थी। और दोस्तों इस मीटिंग का जो रिजल्ट है वो बहुत ही बुरा निकल के आया है। बेसिकली जो Russia है उसने पूरी कोशिश कर रखी है कि अब वो ukraine के मैटर को पूरा का पूरा ले, ukraine के ऊपर पूरा अधिकार है वो करने वाला है। और इसके लिए देखा जाए तो Russia ने डायरेक्टली धमकी भी दे दी है Putin ने कि भाई इसके लिए अगर हम Nuclear War भी होगा तो वो भी हम करेंगे। यानी मामला काफी गंभीर हो गया है। दोस्तों अगर मैं आपको शॉर्ट में बताऊं तो इश्यू बेसिकली ये है कि जो ukraine है वो आपका nato का पार्ट ना बन सके, क्योंकि nato नाम का जो ग्रुप है वो देखा जाए तो Russia को काउंटर करने के लिए बनाया गया था और जो ukraine नाम की कंट्री है वो दोस्तों Russia से ही बनी हुई है। यानी यूएसएसआर जब डिसइंटीग्रेट हुआ था तब भी ukraine नाम की कंट्री बन के आई थी। तो अभी Russia नहीं चाहता कि ukraine है वो nato का मेंबर बने, क्योंकि nato कहीं ना कहीं क्या है, एंटी Russia बोल सकते हो। और इसीलिए Putin का ये भी कहना है, जैसे Putin ने आज लगभग छह घंटे की मीटिंग में काफी अच्छा मजाक उड़ाया देखा जाए तो ukraine Macron का, france के राष्ट्रपति का। प्लस में उन्होंने ये भी कहा कि भाई अगर चाहे आप Nuclear War करो या चाहे कोई भी मिलिट्री आर्मी जो भी कुछ लेके आओ, हम Nuclear War करके भी किसी भी कंडीशन में ukraine को nato का मेंबर है वो नहीं बनने देंगे। यानी दोस्तों सिचुएशन बहुत खराब हो गई है और देखा जाए तो इसका इंडिया पे भी बहुत इंपैक्ट पड़ने वाला है, क्योंकि दोस्तों ग्लोबल ईरा है आज की और इस ग्लोबलाइजेशन की ईरा में अगर एक कंट्री से दूसरी कंट्री में कुछ भी इश्यूज हो रहे हैं तो दोस्तों उसका ग्लोबल लेवल पे इंपैक्ट पड़ता है। और कोई भी देश फिलहाल नहीं चाहेगा कि Nuclear War जैसी घटना है वो सामने आए, क्योंकि फिलहाल हालात आउट ऑफ सिलेबस हो रखे हैं हर एक कंट्री के लिए। और देखा जाए अगर Nuclear War होता है तो दोस्तों उसका इंपैक्ट तो डेफिनेटली हर एक कंट्री पर पड़ने ही वाला है। और उन्होंने जैसा कि nato ने धमकी भी दी है, nato ने भी धमकी दी कि भाई हम आपके ऊपर मिलिट्री अटैक करेंगे, ये करेंगे, तब Putin ने डायरेक्टली कहा है कि भाई आप चाहे मिलिट्री अटैक करो चाहे जो भी करना है वो करो, अगर आपने हमें हराने की कोशिश करी तो हम न्यूक्लियर अटैक कर देंगे, आफ्टर that जो होगा वो देखा जाएगा। तो दोस्तों आपका इस बारे में क्या विचार है कि क्या करना चाहिए, और आप ये बताइए कि जब इंडिया अगर ये सिचुएशन ऐसी हो जाती है, यानी जब वॉर स्टार्ट हो जाता है, तो उस कंडीशन में इंडिया को कौन सा स्टैंड लेना चाहिए, आपकी नजर में क्या सही है क्या गलत है, वो आप कमेंट बॉक्स में नीचे बताइए। और ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो के लिए दोस्तों आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो Namaste Exam के। तो इसमें इतना ही, thank you.